टेसला एक ऐसा नाम जिसे जाना जाता है अपने एलेक्ट्रिक कार्स और सेल्फ ट्राविंग कार बनाने के लिए यही वज़ा है कि इस कंपनी ने काफी कमसें में ही लोगों के दिल में अपने लिए जगा बना लिया लास्ट एक मेने के अंदर जिन जिन लोगों ने इस कार के उपर फैक्ट वीड़ो बनाने को कहा उन सब का नाम मैंने कमेंट वक्स में पेंट कर रखा है इस कंपनी की सुरुवात एक जुलाई 2003 में दो लोगों ने मिलकर की थी मार्टिन एवर हट और मार्क टापरेंग फीड 2004 में और तीन लोगों ने इस कंपनी को जॉइन किया था जो कि थे Elon Musk, JB Strouble और LangWrit वहीं अगर हम बात करें इस कंपनी के करेंट CEO की तो वो है Elon Musk जो की 2008 से लेकर अब तक इस कंपनी के CEO है इस कंपनी के नाम को अमेरिका की one of the most great engineer के नाम पर रखा गया है जिनका नाम है Nikola Tesla इस कंपनी का T represent करता है टायर के poles को और ये जो line दे रखा है वो रिप्रेजन करता है टायर के टॉप वाले पार्ट को गयाने की टायर्स को जी हां दोस्ते 2012 में Tesla दुआरा बनाये गए Model S को इस दुनिया के सबसे पहला electric sedan car माना जाता है जो की 100% electric car है इस car में narrow artificial intelligence technology इंस्टॉल किया गया है जो की driver के बारे में, roads के बारे में, environment के बारे में खुश से learn करता है और सड़क पर चलने वाले दूसरे Tesla cars को distribute करता है इसे कहते ह स्वाम intelligence इस car ने 2013 के motor trained car of the year का वोड भी अपने नाम कर रखा है जैसे कि आप लोग जानते है पैटल और डीजल से चलने वाले cars कितना pollution करते हैं और वहीं Tesla को अपने green electric cars बनाने के लिए जाना जाता है इसलिए Tesla अपने competitors को भी free में green electric cars बनाने की technology को distribute करता है ताकि future में ज्या 25 kilowatt का electric motor लगा हुआ है जो कि 0 से 60 की speed को cable 4.00 second में पकड़ लेते हैं इस car की top speed है 124 miles per hour यानि की 201 km per hour बात करे price की तो वो है 98,950 डॉलर यानि की 73,70,000 रुपी टेसला द्वारा बनाये गए model X जो की एक SUV कार है इसके बाब वजुद इस car को safest car में गीना जाता है जिस्ट बिकोज आप यह car वायो weapon defense system से less है यानि की बाहर बम फटने पर भी car के अंदर बैठी लोगों को कोई फरक नहीं पड़ेगा टेसला द्वारा बनाये गए model 3, model S, model X और model Y में autopilot का option दिया जाता है जिसे on करने पर यह model self driving car में convert हो जाता है यानि की आपको कुछ करने की जरूत नहीं है बस location सेट कर दीजिए और आराम से बढ़ जाए यह car आपको safely आपकी destination तक पहुचा देगी इस car में 8 surround camera लगे हुए जो कि पूरे 360 visibility और पूरे 250 meters के area को cover करता है इस car में 12 update ultrasonic sensors और forward facing radar लगा हुआ है जो कि बारिस धूल धून्द और अपने आगे चलने वाले cars को भी साफ साफ देख सकता है और टेसला claim करता है इनके cars woman driving से 10 time safe है अगर आप टेसला द्वारा बनाये गए कोई से भी car को खही देंगे तो आपको अपने smartphone में एक application डाउलोड करना पड़ता है यह application आपके car वाले system से connect रहता है इस application का यह फाइदा है अगर टेसला in future कोई new update लाता है तो आपका system automatically update हो जाएगा आपको कहीं जाने की जोड़त नहीं पड़ेगी इस company द्वारा बनाये अब तक के सबसे सस 62 miles per hour याने की 260 km पड़ा बात करें price की तो वो है 36,990 डॉलर याने की 27,55,000 रुपीज वह अगर हम बात करें इस company द्वारा बनाये अब तक के सबसे महेंगे model की तो वो है gold-plated model S जिसका price है 1.7 million डॉलर याने की 12,65,000 रुपीज जैसा कि मैंने आपको बताया टेसला द्वार बनाये गे कोई से भी car को खईदने पर आपको एक mobile application भी provide किया जाता है इस application की मदद से आप अपने car को कहीं पर भी बुला सकते हैं और कहीं पर भी बेश सकते हैं कई बार ऐसा होता है हम किसी company में job करते हैं और वहाँ पर parking का बड़ा दिक्कत होता है ऐसे में आप अपने car क से भी ज्यादा supercharger stations में 5500 से भी ज्यादा supercharger लगे हुए हैं like North America, Western Europe और China समित कई और countries में भी लगाए गए हैं एक car को full charge होने में कम से कम 30 मिनिट तक का समय लगता है आप बोर्ड ना हो इसलिए Tesla ने कई supercharger stations में कई store खोल रखे हैं like coffee shop, shopping center यानि कि जब तक आपका car charge हो रहा ह तब तक आप जाकर कुछ shopping कर सकते हैं इन superchargers को आप अपने घर पर भी install करवा सकते हैं तेसला द्वारा बनायेगे model X को दुनिया के सबसे safest car माना जाता है दरसल 2016 के NSTSA यनि कि National Highway Traffic Safety Administration द्वारा 5.4 out of 5 star rating मिला था जो कि आज तक बनायेगे किसी भी car models में से सबसे ज्यादा है इस car को maximum points से भी ज़्यादा points इसलिए दिया गया था क्यूकि ये car electric है इसलिए दुरगटना होने पर भी ये car फटेगा नहीं वहीं बाके cars में petrol और diesel होता है इसलिए दुरगटना होने पर कई बार car blast हो जाता है इस company का headquarter US California के Palo Alto में स्थित है इस company में 70,757 से भी ज़्याद इंप्रोस वर्क करते हैं ये company हर साल 5,10,000 से भी ज़्यादा cars बना कर बेज देती है बात करें net worth की तो इस company का total net worth है 650 billion dollar इस company द्वारा बनाए गया अब तक है सबसे fastest car का नाम है Tesla Model S Plaid इस car की top speed है 321 km पती गंटा जो की 0 से 100 km पती गंटे की रफतार को किबल 1.992 में पकड़ लेती है एक बार फुल चार्ज होने पर ये का 627 km तक चल जाती है बात करें price की तो वह 1.5 करोर रुपए 2013 में Elon Musk इस company को उस समय के Google के CEO Larry Page को बेचने वाले थे just because model S की विकरी काफी कम हो गई थी लोग इस model के बारे में काफी complain कर रहे थे जिस वज़े से इस company का production भी काफी कम हो गया था और company घाटे में जा रही थी फिर Elon Musk लोगों दुआरा किये गए सिकायत को ध्यान में रख कर उन सब defaults को ठीक किया और अपनी नए model को लोगों के सामने introduce किया उसके बाद जो हुआ आज हम देख सकते हैं ये company कहां से कहां पहुँच गई Tesla अक्टोबर 2021 में अपने पहले model यानि की model 3 को इंडिया में लॉंच करेगा जिसका प्राइस होगा 60 लाक रुपे जी या दोस्तो ऐसे ही 2022 के अन तक model S और model Y को भी लॉंच किया जाएगा model S का प्राइस होगा 1.5 करोड, model X का प्राइस होगा 2 करोड और model Y का प्राइस होगा 50 लाक रुपे Tesla giga factory को volume footprint के हिसाब से इस दुनिया का दूसरे सबसे बड़ा building मना जाता है ये factory US के नावारा desert में स्थित है जो की 939 स्क्वाइर किलोमीटर में फैला हुआ है इस building को बनाने के लिए 5 billion dollar का खर्च आया था इस building में basically cars, lithium iron batteries और super chargers बनाया जाता है यहाँ पर 6000 से भी ज़्यदा employees और कई सारे robot मौजूद है इस building में यूज की जाने वाली बिजली को कई सारे solar panel, geothermal energy और wind power से produce किया जाता है अगर आपको मेरी यह वीडियो अच्छी लगी तो इसे like करें, subscribe करें और आपके सारे दोस्तों के साथ share करें thanks for watching